साथियों, आज हम MACCHAR KE JEEVAN CHAKRA के बारे में पढ़ेंगे। मच्छर कई बीमारियों को फैलाते हैं, जैसे कि डेंगू, चिकनगुनिया, मलेरिया इत्यादि। ये बीमारियाँ और इन्हें फैलाने वाले मच्छरों को यदि हम समय पर ना रोकें तो ये जानलेवा हो सकती हैं या अत्यधिक क्षति पहुँचा सकती हैं। आपने विज्ञापनों में, अखबारों में इन बीमारियों के बारे में लक्षणों के अनेक-अनेक तरीके बताए जाते हैं। मच्छरों की जनसंख्या को नियंत्रित करने के लिए हमें उनके जीवन चक्र का अध्ययन करना चाहिए। इस जीवन चक्र का अध्ययन करने के लिए हमको चार्ट, चित्र और परीक्षित नमूने पढ़ने चाहिए। चार्ट को ध्यानपूर्वक देखें और जीवन चक्र के विभिन्न चरणों को नोट करें। प्रत्येक चरण के अभिलक्षणों की चर्चा करें। मच्छर का जीवन चक्र कई चरणों से गुजरता है। प्रत्येक चरण का आवास और आकार भिन्न-भिन्न प्रकार के होते हैं। जैसे मानव जीवन में चार चरण होते हैं, उसी तरह मच्छर के जीवन में चार चरण होते हैं। मच्छर का जीवन चक्र अंडों से शुरू होता है, जो रुद्ध जलाशयों जैसे ताल, तलैया, नालियों, मलकुंडों, झीलों आदि में पाए जाते हैं। कुछ मच्छर प्रजातियाँ ताजे पानी में भी अंडे देती हैं, जैसे कि डेंगू फैलाने वाले मच्छर। मादा मच्छरों को अंड समूह बनाने के लिए काफी मात्रा में प्रोटीन की आवश्यकता होती है। इसके लिए इन्हें रुधिर भोजन चाहिए होता है, जबकि नर मच्छर अपना भोजन पौधों के मकरंद से प्राप्त करता है। मच्छर के अंडे एक साथ और बहुत अधिक संख्या में पाए जाते हैं। जैसे कि मच्छर की एक प्रजाति क्यूलेक्स मॉस्किटो के नाम से प्रसिद्ध है, उसके अंडे जुड़े हुए होते हैं आपस में, जबकि एनाफिलीज मच्छर के अंडे अलग-अलग पाए जाते हैं। अगली अवस्था है डिंबक अवस्था, जिसको हम लार्वा भी कहते हैं, जो कि अंडों से कुछ ही घंटों में निकल आता है। डिंबक जल की सतह पर तैरते हैं और एक विशिष्ट साइफन नली के माध्यम से सांस लेते हैं। ये निकलते ही साथ ही साथ गले पदार्थों पर भोजन करते हैं। डिंबक अपने कुछ दिनों के जीवन में कई बार त्वचा की परत बदलता है। इस प्रक्रिया को निर्मिक कहते हैं। क्यूलेक्स मच्छर और एनाफिलीज मच्छर के डिंबक में एक अंतर होता है जो कि जिसको हम कहते हैं साइफन। ये साइफन हमें क्यूलिक्स मच्छर में दिखता है और एनाफिलीज मच्छर में ये साइफन नहीं होता है। डिंबक अवस्था कुछ सप्ताह बाद कोशित या प्यूपा अवस्था में बदल जाती है। प्यूपा भोजन नहीं करता, लेकिन धीरे-धीरे कायांतरित या परिवर्तित होकर प्रौढ़ बन जाता है। प्यूपा से वयस्क विकसित होते हैं, जिनके शरीर के भाग कठोर हो जाते हैं। तदुपरांत प्रौढ़ मच्छर उड़ने लगते हैं। MACCHHAR KE JEEVAN CHAKRA की पहली अवस्था अंडे होते हैं। ये अंडे चार से चौदह दिन के बाद एक डिंबक अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं। डिंबक अवस्था प्यूपा या कोशित स्टेज में बदल जाती है, जो कि दो से सात दिन के बाद प्रौढ़ अवस्था में बदलती है। इस प्रक्रिया को निर्मिक कहते हैं। ये प्रौढ़ आगे चल के अंडे देते हैं। इसी प्रकार इनका जीवन चक्र पूरा हो जाता है। अलग-अलग प्रजातियों में ये जीवन चक्र अलग-अलग समय का होता है, जो कि चार दिन से एक महीने तक में कभी भी पूर्ण हो सकता है। तो साथियों, आज हमने MACCHHAR KE JEEVAN CHAKRA के बारे में जान लिया है। इसलिए हमको अपने अगल-बगल मच्छरों को विकसित ना होने देना चाहिए, जिसमें कि बहुत सी बीमारियों को हम फैलने से रोक सकते हैं। धन्यवाद।